Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi Creations. आज के वीडियो में मैं आपको पूजा में जितनी भी प्रकार की बातियाँ इस्तेमाल होती हैं वो दिखाने वाली हूँ। ज़्यादातर बातियाँ मैं आपको इस वीडियो में दिखा दूँगी जो भी पूजा में इस्तेमाल होती हैं, और इनमें से कौन सी बाती आपके घर में ज़रूर होनी चाहिए ये भी आज के वीडियो में बत, मैं बता दूँगी आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो विशेष दो प्रकार की बातियाँ होती हैं जो हम सबके घर में ही होती हैं, एक गोल बत्ती और एक लंबी बत्ती। अब मैं आपको दोनों बातियाँ जो हैं उनका महत्व बताऊंगी कि किस पूजा में आपको कौन सी बाती प्रज्वलित करनी चाहिए। वैसे तो अगर आपको कन्फ्यूजन है तो आप कोई भी बाती यूज़ कर सकते हैं। गोल बाती के जो फ़ायदे होते हैं, गोल बाती में कोई डायरेक्शन नहीं होती। गोल बाती की जो जोत है वो सीधी होती है, तो हर दिशा में, चहु दिशा में उसका प्रकाश जाता है। तो अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा कि हम ईस्ट की साइड दिए का मुख करें, वेस्ट की साइड मुख करें, किस तरफ हम दिए का मुख करें, तो आप एक गोल बाती यूज़ कर सकते हैं। पर जब हमें दिया ज़्यादा देर तक प्रज्वलित करना होता है तो गोल बाती हम यूज़ नहीं कर पाते हैं, तो तब आप गोल बाती का यूज़ नहीं कर सकते, तब आप लंबी बाती का यूज़ करें। किस प्रकार की वो मैं आपको आगे दिखाने वाली हूँ। तो ये देखिए, गोल बाती को हम नीचे से थोड़ा सा रुई निकाल कर और उसके बाद उसमें घी, तेल जो भी आप डालते हो वो डालकर हमें प्रज्वलित करना होता है। अगर दीपदान करना है जल में, तुलसी माता पे दिया जलाना है या सूर्य देव को दिखाना है, चंद्र देव को दिखाना है, तो इन सब पूजाओं में गोल बत्ती ही आप Use करें, ये ज़्यादा अच्छा होता है। किसी पेड़ के आगे, केले के वृक्ष के आगे, बेलपत्र के वृक्ष के आगे, किसी के भी सामने अगर आपको दिया प्रज्वलित करना हो तो आप गोल बाती का दिया Use करें। अब हम मंदिर के सामने जो दिया प्रज्वलित करते हैं उसमें भी आप गोल बाती का Use कर सकते हैं। सेकंड जो बाती होती है वो लंबी बाती होती है। लंबी बाती में जो सबसे बेस्ट होती है वो इस प्रकार से जो दो बाती को मिलाकर बाती बनाई जाती है वो होती है। हमें पूजा में हमेशा दो बाती यूज़, दो बाती जलानी चाहिए, बातियों का जोड़ा प्रज्वलित करना चाहिए। तो ये देखिए, ये बाती मैंने चैनल पे बनानी सिखाई हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप रुई की जगह कलावे की बाती बना सकते हैं, उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो इस प्रकार की अगर आपको बटी हुई बाती नहीं बनानी है तो ऐसे लंबी बत्ती का पैकेट मार्केट में भी मिलता है, इससे आप घर पर ही वो बटी हुई बाती बना सकते हैं। ये जो बाती है ये लंबी वाली है, यानी इससे दिया ज़्यादा देर तक जलेगा। कम से कम ये जो दिया है, ये वाली बाती अगर आप लगाते हैं ना, अखंड ज्योत में मैंने ये बाती दो बाती लगाई थी और नौ दिन के बाद भी काफ़ी सारी बाती बच गई थी। तो अगर आप ये लंबी बाती Use करते हैं तो वह काफ़ी समय तक जलती है, और ये जो छोटी वाली बाती है ये भी कम से कम एक दिन तक दिया प्रज्वलित करके रख सकती है। पर हम मंदिर में तो रोज़ एक दिन, पूरा दिन तो दिया जलाते नहीं हैं, तो जितनी भी देर आप Use करें रोज़ मंदिर की बाती बदलें, रोज़ दिया मांझें, और रोज़ ये जो छोटी वाली बाती है यही ज़्यादातर घरों में यूज़ होती है।
तो आप या तो बटी हुई जो आपको सामने दिख रही है ये वाली बाती, या जो सामने प्लेट में रखी है ये वाली बाती रोज़ मंदिर की पूजा में यूज़ कर सकते हैं। छोटी बाती का तो पैकेट मार्केट में मिल ही जाता है और अगर आप घर पर बनाना चाहें तो घर पर भी बना सकते हैं। ये जो बातियाँ हैं ये रुई की बनी हुई होती हैं और आप ये देखकर ही लें कि बाती अच्छी रुई की बनी हुई है, क्योंकि कई बार रुई में मिलावट भी होती है तो वो बाती जो है वो आसानी से जल नहीं पाती है। और इसके बाद आती हैं रंग बिरंगी बातियाँ। तो रंग बिरंगी बातियाँ जैसे समझ लीजिए बुधवार की पूजा है तो हरे रंग की बाती आप यूज़ कर सकते हैं, सूर्यदेव की पूजा में लाल रंग की बाती यूज़ कर सकते हैं, माता लक्ष्मी की पूजा में गुलाबी रंग की बाती, और विशेष रूप से बृहस्पतिवार को अगर आप विष्णु जी की पूजा कर रहे हैं तो पीले रंग की बाती का यूज़ होता है। तो अगर आपको ये रंग बिरंगी बाती मिल रही है तो तो बहुत अच्छी बात है, आप ये यूज़ कर सकते हैं, वरना कोई दिक्कत नहीं है। इतनी प्रकार की बाती ना लाएं, आप सिर्फ लंबी बाती या ये जो गोल बाती है इन्हें अगर आपको समझ लीजिए बृहस्पतिवार की पूजा करनी है तो आप इन्हें हल्दी में रंग के रख सकते हैं। थोड़ी सी बातियों को हल्दी में रंगें और उन्हें सुखा लें तो बातियाँ सूख कर आपकी बृहस्पतिवार की पूजा के लिए तैयार हो जाएंगी। ये बात मैं तभी की कर रही हूँ जब कोई विशेष पूजा हो, जैसे दिवाली हो तो आप रोली में बाती रंग सकते हैं माता लक्ष्मी की पूजा के लिए, विष्णु जी की एकादशी हो तो आप पीली बाती यूज़ कर सकते हैं। बाकी नॉर्मल जितने भी पूजा के दिन होते हैं उसमें तो आप ये जो सादी वाली जो बातियाँ आती हैं इन्हीं का प्रयोग करें। तो यही सारी जानकारी थी जो मुझे आपको बातियों के बारे में देनी थी, क्योंकि पूजा की हर एक छोटी-छोटी चीज़ बहुत मायने रखती है। बाकी अगर आप पूजा श्रद्धा से करेंगे तो उतना तो काफ़ी है ही। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching.